हेलो आर्ट लवर, कैसे आप लोग? तो आज का जो लेसन होने वाला है ये सभी लेसन में से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेसन होने वाला है। तो अमेरिका के एक बहुत ही कमाल के आर्टिस्ट हैं, उनका एक लाइन है स्टार्ट ओवर फिनिश। यानी कि जब भी हम कोई आर्टवर्क को बना रहे हैं तो उसका जो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है वहीं हमारा एक्चुअल लर्निंग होता है। जब हम उसकी स्टार्टिंग पॉइंट को अच्छे से समझ जाते हैं, उसके फंडामेंटल लेवल की सारी चीज़ों को समझ जाते हैं, तो हमारे लिए फिनिश करना कोई भी डिफ़िकल्टी का काम नहीं है। तो हम ड्राइंग तो बनाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ड्राइंग बनाते हैं, लाइक ग्रीड मेथड का यूज करते हैं, लुमिस मेथड का यूज करते हैं, या फिर बहुत सारे जो आर्टिस्ट है वो डायरेक्ट आई नोज से स्टार्ट कर देते हैं, धीरे धीरे करके ड्राइंग बनाते हैं। पर ये बात थोड़ा सा सुनने में कड़वा लगेगा, पर ये सच बात, और ये मैं नहीं कह रहा, बहुत सारे जो आर्टिस्ट है जो ऑलरेडी प्रोफेशनल लेवल पर काम कर रहे हैं उनका ये कहना है कि ये सबसे रॉन्ग तरीका है ड्राइंग बनाने का। इस टेक्निक से भले ही हम ड्राइंग बना लें, हीरो हीरोइन का ड्राइंग बना करके अपने पेरेंट्स को, फैमिली रिलेटेड या फिर आस पड़ोस को दिखा करके भले उसे खुश कर लें, आप दो चार तारीफ मिल जाए, लेकिन इस टेक्निक से आप अपने आप को कभी भी ग्रो नहीं कर पाओगे। प्रोफेशनल, प्रोफेशनल लेवल पर काम करना चाहोगे तो कभी भी इस टेक्निक से आप काम नहीं कर पाओगे।
आर्ट की दुनिया में एक गोल्डन प्रिंसिपल है, अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो आपका आर्टवर्क बहुत जल्दी इम्प्रूव होगा। स्टार्ट ओवर फिनिश, यानी कि हमारा स्टार्ट ही डिसाइड करता है कि हमारा फिनिश कैसा होगा। तो स्टार्ट ओवर फिनिश में हमारा पहला पॉइंट आता है ड्राइंग का, जिसमें हम लोग प्रोपोर्शन, शेप्स और सिंप्लीफिकेशन को देखते हैं, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आर्ट में। दूसरा स्टेप आता है हमारा वैल्यू एंड शेड का, जिसमें हम लोग शेडिंग करना सीखते हैं। और तीसरा स्टेप आता है हमारा डिटेलिंग और फिनिशिंग, जिसमें हम लोग काफ़ी डिटेल वर्क करते हैं।
अगर आपको आर्ट फील्ड में प्रोफेशनली आगे बढ़ना है तो आपको जो इसकी बेसिक फंडामेंटल लेवल की चीज़ें है वो चीज़ समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जब हम किसी भी आर्ट वर्क को बना रहे हैं तो उसका स्टार्टिंग पॉइंट हमारा आता है ड्राइंग का। तो ड्राइंग में थ्री फंडामेंटल है जो आपको समझना ज़रूरी है किसी भी तरह का ड्राइंग बनाने के लिए। तो पहला है शेप्स, दूसरा है प्रोपोर्शन और तीसरा है सिंप्लीफिकेशन। तो ये थ्री पॉइंट के बारे में इसमें डीप में हम लोग देखते हैं विथ एग्जाम्पल। तो चलिए आज का जो हमारा डेमोन्स्ट्रेशन है उसको स्टार्ट करते हैं और ये थ्री पॉइंट जो फंडामेंटल है उसको समझते हैं किसी भी तरह का ड्राइंग बनाने में किस तरह इसको यूज करेंगे जिससे हमारा जो ड्राइंग है वो परफेक्टली बन जाएगा। ये सब थोड़ा सा टफ हो सकता है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा किसी भी तरह का ड्राइंग बनाने में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए आज का डेमोन्स्ट्रेशन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि ये रेफरेंस मैंने लिया है एक ओल्ड मैन का इमेज। तो ये इमेज को बिना डिटेलिंग में देखे हुए आप पहले इसको किस तरह से देख रहे हैं वो डिपेंड करता है। तो यहाँ पर जो हमारा ड्राइंग है तो इसको सबसे पहला चीज़ हमें क्या करना पड़ेगा, सिंप्लीफाई, यानी कि इसको शेप्स के रूप में देखिए पहले इसको आप, कि जैसे कि हमारा हेड का पार्ट है उसमें क्या कर सकते हैं हम लोग एक सर्कल डाल सकते हैं और जो बाकी जो बाकी जो पार्ट है उसके लिए लाइन का यूज करके हम बेसिक जो शेप्स है वो निकाल करके पहले लाना पड़ेगा इसमें। तो जब आप इस तरह से किसी भी इमेज को देख करके उसको ड्राइंग बनाते हो तो आपके लिए ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है बनाना। जैसे कि यहाँ तो हम छोटे एक इमेज को बना रहे हैं, लेकिन जब आप बिग लेवल पे कोई आर्ट वर्क को बनाते हो, बड़े लेवल पर कोई आर्ट वर्क को बनाते हो, तो आपको यही बेसिक फंडामेंटल लेवल की जो चीज़ें हैं वो सारा चीज़ काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो यहाँ पर जो रेफरेंस है तो इसको सबसे पहले हम लोग शेप्स में डिवाइड करेंगे, पहले उसके प्रोपोर्शन को माइंड में रखते हुए, सिंप्लीफाई करते हुए, वो सारा चीज़ को आप ध्यान में रख करके किसी भी आर्ट वर्क को बनाओगे तो आपको उसके लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। भले आपको इसके इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करने वाला है किसी भी तरह का आर्ट वर्क बनाने के लिए। तो यहाँ जो हमारा जो पार्ट है उसको मैं देखिए किस तरह से लाइन के थ्रू एक बेसिक जो, जो हमारा इमेज है पेपर के सेंटर में आना चाहिए, वो चीज़ को ध्यान में रख करके यहाँ पर शेप्स के थ्रू मैं प्लेसमेंट कर रहा हूँ। तो ये जो इनिशियल लेवल की चीज़ें हैं, आज यूट्यूब पे इसके बारे कोई बात नहीं कर रहा है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर वीडियो मिलेगा डिटेलिंग के ऊपर, हाइपर रियलिस्टिक के ऊपर, लेकिन जो, जो बेसिक फंडामेंटल लेवल की चीज़ें हैं उस पर कोई बात नहीं कर रहा है। लेकिन जब आप ये बेसिक फंडामेंटल लेवल की चीज़ें जब स्ट्रॉन्ग करोगे तभी आप डिटेलिंग वर्क कर पाओगे। क्योंकि मान के चलिए एग्जांपल, आप एक फ्लावर बना रहे हो या एक फ्रूट बना रहे हो, तो फ्रूट का जब आप शेप्स ही नहीं बना पाओगे तो उसमें डिटेलिंग या हाइपर रियलिस्टिक बना के करोगे क्या? तो इसीलिए पहले उस शेप्स को लाना सीखें, उसके बाद जब वो सारा चीज़ आप सीख जाओगे, अपने माइंड में उस चीज़ को आप सिंप्लीफाई करना सीख जाओगे, प्रोपोर्शन जजमेंट किस तरह से किया जाता है वो सारा चीज़ समझ जाओगे, तो फिर आपको किसी भी तरह का आर्ट वर्क बन मिल तो आप उसको ईजिली बना लोगे। तो जैसे यहाँ पर ह्यूमन है तो ह्यूमन को भी मैं यहाँ पर शेप्स में डाल रहा हूँ, पहले उसको सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, उसको, आ, उसको कितना सिंपल तरीके से मैं दिखा सकता हूँ वो सारा चीज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ हमारा सिंपल तरीका जो यूज करके यहाँ पर ड्राइंग बन गया है। प्रोपोर्शन जजमेंट करेंगे वो सारा चीज़ देखते हैं। तो इसको अब थोड़ा सा डिटेलिंग की तरफ ले चलते हैं कि इसमें जो आई नोज़ है वो सारा चीज़ ऐड करेंगे, उसका जो प्रोपोर्शन है जैसे कि कंधे का जो शेप्स है वो राउंड घुमा हुआ है तो वो सारा चीज़ को शेप्स लाने की कोशिश करेंगे यहाँ सेकेंड स्टेप में। तो ये हर चीज़ का स्टेप्स होता है, उसी तरह आर्ट में भी एक स्टेप्स होता है आपको आगे बढ़ने का। तो जब आप इस स्टेप से होते हुए जाओगे तो आपके लिए आर्ट काफ़ी ज़्यादा ईजी होने वाला है। और हाँ, बहुत सारे लोगों को ये चीज़ भी लगेगा कि ये मैं किस तरह से ड्राइंग बना रहा हूँ, मैं तो डायरेक्टली भी बना करके बहुत अच्छा ड्राइंग बना लेता हूँ। लेकिन एक बात प्लीज़ ध्यान से सुनिए और समझिए, आप भले उस टेक्निक से ड्राइंग बना लेते हो, लेकिन अगर आपको प्रोफेशनली आगे बढ़ना है तो आपको ये बेसिक जो चीज़ें हैं वो समझना पड़ेगा। जब भी जब मैं स्टार्ट किया था ड्राइंग करना तो मुझे भी लगता था कि मैं इस टेक्निक का यूज करके क्या करूँगा, मैं तो ऐसे ही ऑलरेडी मैं बहुत अच्छा ड्राइंग बना रहा हूँ। तो मैं कंटिन्यू करता गया करता गया, काफ़ी लंबा टाइम लगा मुझे उस चीज़ को सीखने में।
लेकिन जब मुझे एक आर्टिस्ट ने समझाया कि आपको पहले कोई भी ड्राइंग बना रहे हैं तो आपको उसके फंडामेंटल लेवल की जो चीज़ें हैं वो स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी, तब जा कर के आप किसी भी आर्ट वर्क को बनाओगे तो वही बेसिक जो फंडामेंटल लेवल की चीज़ें माइंड में बैठी है उसी के थ्रू आप किसी भी तरह का ड्राइंग फील्ड में बहुत सारा चीज़ सीखता गया। तब मुझे जाकर समझ में आया कि वो आर्टिस्ट ने मुझे सही बोला था, सही रिकमेंड किया था, जो मैंने फॉलो नहीं किया। जो मैं गलती किया वो गलती आप नहीं करो और बेसिक जो चीज़ें हैं वो सारा चीज़ सीखो। इसीलिए मैं ये सारा वीडियो ला रहा हूँ ताकि आप इस चीज़ को समझ करके अपने आर्ट में जो मैंने दो साल तीन साल जिस आर्ट वर्क को सीखने में लगाया वो आप छः महीना में सीख सको। इसीलिए मैं ये सारा चीज़ बता रहा हूँ ताकि आप इस चीज़ को समझो, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जब आप समझ जाओगे तो आपके लिए कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं रहेगा, आप किसी भी तरह की जो आर्ट वर्क है उसको ईजिली बना पाओगे। तो ये बेसिक चीज़ें आप समझो। तो देखिए इस तरह से हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ कर के अपने आर्ट को प्रो लेवल तक ले जा सकते हैं। जैसे कि मैंने बेसिक शेप से स्टार्ट किया था, प्रोपोर्शन जजमेंट किया, फिर उसको सिंप्लीफाई किया, फिर उसमें थोड़ा थोड़ा करके डिटेल ऐड करता गया। तो देखिए किस तरह से ये आर्ट वर्क थोड़ा सा मैच करने लगा। अब जैसे जैसे इसमें डिटेलिंग की तरफ जाएंगे, फिर सेकेंड स्टेप जो हमारा था वैल्यू शेडिंग का, वो सारा चीज़ ऐड करेंगे, प्लस डिटेलिंग की तरफ जाएंगे तो ये और ज़्यादा निखर के आने वाला है और ये सेम टू सेम फेस मिल जाएगा। तो बेसिक जो जो शेप्स है वो सारा चीज़ पहले आप उस चीज़ को सीखिए। जब वो सारा चीज़ सीखते हो तो स्टेप बाय स्टेप फिर उसको आगे बढ़ाते जाइए। और ऐसा नहीं है कि आपको यही स्टेप्स को फॉलो करना है, आप बेसिक जो जिस तरह से बनाते हैं, जब आपका जो ये बेसिक जो शेप्स जो फंडामेंटल लेवल की चीज़ें वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है, फिर आप आई नोज से भी स्टार्ट करोगे ना तो आपके माइंड में वही सारा चीज़ जो फंडामेंटल लेवल की चीज़ है वो फिट हो जाएगी। तो फिर आप किसी भी तरह के आर्ट वर्क को बनाते हो तो ईजिली वो आर्ट वर्क बन जाएगा। सो I hope कि इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिला है। अगर वीडियो से हेल्प मिला है तो कमेंट में यस ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए अभी ये हमारा वीडियो क्लोज़ करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।